शिरी हेमकुंट साहिब दी यात्रा ते गए एक नौजवान दी पेट परे खलातां दे विच मौत हो गई है दरसल किया जारे कि जदो गुर्दवारा साहिब दे बिल्कुल कॉल पहुंचिया सिरफ तिन सो मीटर दी दूरी ही रहेगी थी ता अचानक ही इस नौजवान दे विच काफी ज़्यादा तकलीफ महसूस होई जिस तो बाद एहे जमीन दिलते डिग जानदा है ति जमीन दिलते डिग जानदा है कि इस दी मौत हो गई है ता दास्तिये की बेहद ही मंदपा की खबर सामने आई है 12 जून नू एहे कारतो बड़ी खुशी दे नाड निकले सी यत्रा दे लई पर राद विच एहे प्यानक हासा वापर गया ज़स दे विच इस नौजवान दी मौत हो गई है ता दास्तिये की मृत्तक दी पहचान सुक्मन पाल सिंग वज्जो हुई है जो की तरन तरन दे पट्टी दा रहन वाड़ा दस्या जा रहे है 12 जून नू एहे कारतो बड़ी खुशी दे नाड माप्यान दा आशिरवाद लेके यत्रा दे रवाना होया सी पर राद विच ए इस दी मौत दी जाच होनी चाही दिया कि आखर इस नौजवान दी मौत होई कि मैं क्योंकि उना दा कहना है कि पहला वी एक कई वार्शीरी हेमकुंट साहिब दी यत्रा कर चुक है अजे ही कोई भी इसनू दिक्कत नहीं सी ता पर अचानक ही मौत हो कि मैं गई दुझे पा फिलहाल परवार जो है तरन तरन तो हुन इस नौजवान दी लाशनू लैंड दे लेई शिरी हेमकुंट साहिब दे लेई रवाना हो गया है पर दुझे पास से हुन इना ने परशाशनू ए वी गोहार लगाई है कि इस दी मौत दी जाच होनी चाही दिया क्योंकि उना दा पहला भी शिरी हेमकुण शाहिब दी यत्रा कर जुके है ते माप्याधा एधे एक लूता पोस्त है शिरी हेमकुण साहिब दी यत्रा ते गए एक नौजवान दी पेत प्रेखलातां दे विच मौत हो गई है दरसल केया जारे कि जदो गुर्दवारा साही दे बिलकुल कॉल पहुंचया सिरफ 300 मीटर दी दूरी ही रहेगी थी ता अचानक ही इस नौजवान नूँ सा लैंड दे विच काफी जादा तकलीफ महसूस होई जिस तो बाद एहे जमीन दे उते डिग जान दा ते जमीन दे ड आनक हासा वापर गया जजदे विच इस नौजवान दी मौत हो गई है ता दास दिये कि मृत्तक दी पहचान सुकमन पाल सिंग वज्जो हुई है जो की तरन तरन दे पट्टीदा रैन वड़ा दस्या जा रहे है बारा जून नू एहे कार्तो बड़ी खुशी दे नार माप कि आखर इस नौजवान दी मौत हाँ क्योंकि पहला बी एक कई वारशीर्य हेमकुंड साहिब दी यत्रह कर चुकेया है जेही कोई भी इस नुँ दिकफेत नइंसी ता पर अचानक ही मौत हो क्यमे गया कि दुज्जे पास से जानकारी ए मिली है कि जी मैंऔे, में दर्बार साहिब दे कोल पॉंचन वाड़ा सी ता 300 मीटर दी दूरी दे उत्ती किया जा रहा कि इसनों सा लैंड दे विचे काफी जादा तकलीफ होई तकलीफ हों तो बार एह जमीन दे उत्ते डिगया ते नाल दी नाल इस दी मौत होगी फिलाल परवार जो है तरन तरन तो हुण इस नौजमान दी लाशनों लैंड दे लेई शिरी हेमकुंट साहिब दे लेई रवाना हो गया है पर दुझे पास से हुण इना ने परशाशनों एवी गोहार लगाई है कि इस दी मौत दी जाच होनी चाहिए तकलीफ बेटा पहला भी शिरी हेमकुंट साहिब दी यत्रा कर ज